गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। आज RIPPLE से लेके कुछ बहुत अच्छा निकल रहा है और कुछ बढ़िया बढ़िया चीज़ें ही एक तरह से देखा जाए तो RIPPLE में जो डेवलपमेंट हो रहे हैं वो कहीं ना कहीं RIPPLE के प्राइस को थोड़ा सा इन्हेंस कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। जैसे कि चलिए पहले उस पर बात करते हैं। मार्केट में देखिए थोड़ा सा साइड वे मूवमेंट है आज, उस पर भी बात करेंगे। और बेबी डॉज में एक थोड़ा सा उन्होंने एक पिक्चर जारी की है, क्या मतलब हो सकता है अभी देख के चलो उस पर भी डिस्कस करते हैं पहले। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चलिए पहले बात करते हैं अपना RIPPLE की। Two Ripple clients launch payment tool for Indian expat in Bahrain. देखिए दो इंडियन है कोई जिन्होंने RIPPLE के लिए एक RIPPL का यूज करना चाहते हैं ये क्रॉस बॉर्डर पेमेंट के लिए, और वो भी इंडियंस को ध्यान में रख के, यानी कि इंडियन एस्पेक्ट्स के अनुसार। अब ये क्या करेंगे भाई, ये इन्होंने एक ऐसा टूल को डेवलप कर रहे हैं जिससे कि जो लोग बहरीन में रह रहे हैं वो लोग इंडियंस के साथ इजीली ट्रांसफ़र अपना लेन देन कर सकें, यानी कि वहाँ से अगर किसी को कुछ भेजना है इंडिया में तो वो आराम से भेज सकें, यहाँ से भेजना है तो वहाँ बहरीन में आराम से वो रिसीव कर सकें। ऐसा कोई टूल डेवलप कर रहे हैं वो भी इंडियन सिटीजन्स के लिए जो बहरीन में रह रहे हैं। अब इससे होगा क्या, इससे क्या होगा कि एक देखिए जो RIPPL जो है उसका यूज केस बढ़ेगा, और ये यूज भी एनपीसीआई यानी भारत बिल पे जो है उसका यूज करेंगे। तो देखिए ये तो ऑलरेडी इंडिया में चल ही रहा है भारत पे, और इसी का यूज करके ये XRP में भी एक तरह से ये डेवलपमेंट एक नया करने वाले हैं। इससे एक फ़ायदा तो ये हो गया कि XRP का कहीं ना कहीं क्रॉस बॉर्डर पेमेंट में यूज हो गया। आजकल जो टेस्टिंग चल रही है, मैंने आपको कल भी शाम के वीडियो में देखिए बोला था कि जो यूएसडीसी है उसका जो है एक जर्मनी का सॉफ्टवेयर कंपनी है, वो जो है क्रॉस बॉर्डर पेमेंट के लिए उसका टेस्टिंग शुरू कर चुकी है। तो इसी तरीके से ये भी RIPPL का एक, एक तरह से क्रॉस बॉर्डर पेमेंट में यूज हो सकेगा। अगर इस तरह के देखिए ये डेवलपमेंट अगर हो जाता है सक्सेस, तो यहाँ देखिए RIPPL के लिए बहुत ही मजबूत और फायदेमंद चीज होगी। तो यहाँ देखिए इन्होंने बहुत क्लियर कट एक कमेंट किया है, with the launch of this service we aim to provide the convenience and ease of paying bill through our BBPS platform to non residents Indians. तो देखिए ये वही मैंने कहा ना कि कहीं ना कहीं जो है एक ये फैसिलिटी प्रोवाइड हो जाएगी इंडियंस के लिए जो एक तरह से इंडियन आज की डेट में नहीं है। तो RIPPL में एक और बड़ी ही जबरदस्त न्यूज है, चलिए उसको भी देख लेते हैं। Ripple lab to buy back 10 billion XRP from its circulating supply. अब इन्होंने एक बहुत बड़ा एक तरह से ये अनाउंसमेंट किया है कि वो 10 बिलियन की सप्लाई जो है एक तरह से सर्कुलेटिंग सप्लाई में से बाय बैक करना चाहते हैं, और ये केवल और केवल इसलिए होगा कि वो प्राइस को इन्हेंस करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं। तो ये बैक टू बैक देखिए दो न्यूज जो निकली हैं XRP में, वो कहीं ना कहीं XRP के प्राइस को देखिए मूव कर सकती हैं। वैसे तो मार्केट थोड़ा सा साइड पे है, लेकिन यहाँ पर आप XRP में थोड़ा सा अलर्ट रह सकते हैं, और अगर आप पहले से बाय करके बैठे डिप में तो थोड़ा सा इंतजार कर सकते हैं, मे बी आपको यहाँ एक अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है। यहाँ देखिए गोल्ड को bitcoin ने पीछे छोड़ दिया है। Bitcoin overtakes gold in the US as the fourth most popular in finance. आप देख लीजिए bitcoin की कितनी पॉपुलैरिटी हो रही है डे बाय डे। तो ये क्या है, पॉजिटिव सेंटिमेंट है कहीं ना कहीं cryptocurrency के लिए। देखिए अगर bitcoin बढ़ेगा तो bitcoin अगर मान लीजिए हंड्रेड परसेंट बढ़ता है तो मैं कहता हूँ अल्ट कॉइन्स दस परसेंट तो बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे। तो यहाँ कम से कम यह है कि थोड़ा सा इंतजार करना पड़ सकता है अल्ट कॉइन होल्डर्स को। फिलहाल तो bitcoin में जो एक पॉजिटिविटी जो मूवमेंट बना हुआ है वो कहीं ना कहीं cryptocurrency के लिए बहुत ही बेहतर है। ये है बेबी डॉज का जो उन्होंने एक पोस्ट डाला है अपना, एक वही बेबी डॉज है मुंह चिढ़ाता हुआ और फैक्ट को जो है दिखा रहा है कि आखिर क्या फैक्ट दिखाना चाहते हैं। तो देखिए साहब ये अभी और इसको थोड़ा डिस्क्लोज करें, थोड़ा सा खुल के सामने लाएं कि आखिर क्या बताना चाहते हैं, कौन सा फैक्ट बताना चाहते हैं, क्या चीज़ है, तो वो चीज़ लेके आए तब तो कुछ कंफर्म हो। लेकिन यूं इस तरीके से तो मुझे लगता है कम्युनिटी को सिर्फ मुंह चढ़ाने वाली बात है। अगर ये कुछ क्लियर कट बोलें कि भाई आखिर क्या चीज़ है, क्या फैक्ट है, तब तो फिर ठीक भी है। तो देखते हैं, वेट करते हैं। अगर आपको कुछ समझ में आता है कि इस पिक्चर का क्या मतलब हो सकता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और बाकी तो वेट कर रहे हैं कि इनका दूसरा कोई ट्वीट आए जिससे कम से कम ये क्लियर हो कि आखिर ये फैक्ट का क्या मसला है, क्या है ये। यहाँ देखिए साउथ कोरिया से थोड़ी सी नेगेटिव न्यूज है। Two South Korean lending platforms suspend withdrawals and face lawsuit in fraud allegations. तो ये देखिए साउथ कोरिया में तो चल ही रहा है बहुत, जो कहते हैं फ्रॉड जो ज़्यादा हो रहे हैं वो साउथ कोरिया में ही ज़्यादा हो रहे हैं। और वहाँ पर ये दो जो हैं उनके ऊपर ये लॉसूट हुआ है और इनका लिंक कहीं ना कहीं जो है एफ टी एक्स कोलैप्स से रहा है। एफ टी एक्स में जो है इनका पैसा जो है कहीं ना कहीं कोई इंटरलिंक था, उसके साथ इनका ये लेन देन और वो एक तरह से फिलहाल उनको उन्होंने बंद कर दिया कहीं ना कहीं लॉ सूट की वजह से। तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा देखिए अब हमें तो कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन देखिए cryptocurrency को तो इस चीज़ से फ़र्क पड़ता है, क्योंकि बहुत से लोग हैं जो ऐसे ऐसे प्लेटफॉर्म को, लैंडिंग प्लेटफॉर्म को यूज करते हैं। अब वो अगर विड्रॉ बंद कर देंगे तो फिर देखिए कहीं ना कहीं थोड़ा सा क्रंच तो आ ही जाता है, मनी क्रंच आएगा तो फिर ये दिक्कत होती होती है। तो कहीं ना कहीं नेगेटिव थोड़ा सा मार्केट में हो जाता है। यहाँ जो एक और गुड न्यूज निकली वो कॉइन बेस से निकल रही है। Coinbase win Supreme Court ruling in arbitration lawsuit, यानी कि कहीं ना कहीं जो भी इनके ऊपर केस था तो वो सुप्रीम कोर्ट में एक तरह से जीत गए हैं। कौन? कॉइन बेस। तो अब यहाँ क्या है, एक ये पॉजिटिविटी और आ गई। अब कॉइन बेस जो है थोड़ा सा अपनी जो एक्सपेंशन की पॉलिसी है उसको और बढ़ा सकता है, कॉइनबेस अपनी और एक तरह से बढ़िया तरीके से काम कर सकता है, अपनी और पॉलिसीज़ को लागू कर सकता है, क्योंकि कॉइनबेस के पास देखिए पहले से ही ये एक तरह से मजबूती थी, क्योंकि जब वो अपना मार्केट में आया था तब जो उसका वाइट पेपर एक तरह से जो था, जो पेपर्स थे वो उसने बाकायदा SEC के सामने रखे थे और ये उस टाइम क्लियर कट बोला था कि हम इस अपने मॉडल के तहत मार्केट में आ रहे हैं, अगर आपको कोई ऑब्जेक्शन है तो आप बता सकते हैं। उस टाइम SEC ने किसी भी तरह का कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं लगाया था, इसलिए यहाँ कहीं ना कहीं हमेशा से कॉइनबेस जो है टॉप पर रहा, कहीं ना कहीं SEC यहाँ पीछे रहा और SEC के पास आज भी कोई जवाब नहीं है कि वो आखिर ये एक्सचेंजों के खिलाफ या अपने टोकन्स के खिलाफ ये सब सिक्योरिटीज और ये फंडों में क्यों पड़ा हुआ है। उसके पास आज भी कोई ऐसा पक्का जवाब नहीं है। तो वही कहीं ना कहीं आपको इंपैक्ट दिखाई दे रहा है, जिससे कि आप देख रहे हैं कि कॉइनबेस यहाँ पर एक तरह से केस जीत गया। मार्केट में देखिए आपका आज BTC 30,670 पर ट्रेड कर रहा है इस टाइम पर। तो देखिए थोड़ा सा यहाँ पर जो 31,000 से थोड़ा सा जो ऊपर था वहाँ से नीचे आया तो लगभग 400-500 डॉलर के आसपास आप अप एंड डाउन मान सकते हैं। मार्केट में थोड़ा सा रेडनेस है आज, लेकिन आप ये कहें कि बहुत ज़्यादा मार्केट गिरा है या कुछ डाउनफॉल हुआ है, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, केवल थोड़ा सा मामूली सा अंतर है। तो ये सब चलता है। ये तो देखिए मैंने आपको जो शाम का वीडियो था अपना उसमें क्लियर कट आपको बोला था कि देखिए यहाँ से थोड़ा सा मैनिपुलेशन हो सकता है, जिसने शाम का वीडियो देखा होगा उसको ये चीज़ कंफर्म होगी, क्योंकि ये कंफर्म था। देखिए जो लॉन्ग था, बहुत ज़्यादा लॉन्ग पोजीशंस लोगों ने ले रखी थी, तो उनको थोड़ा बहुत तो देखिए काट पीट करने ये वेल्थ को और एक्सचेंजों को सब पता है, तो इस वजह से ये पूरा कंफर्म था कि मार्केट थोड़ा सा नीचे जाना ही जाना। और इसीलिए मैंने शाम को वीडियो में ये चीज़ बोली थी, Crazy Crypto MINTOO चैनल पर ही वीडियो दिया था शाम को, उसमें ये चीज़ बहुत क्लियर कट बोली थी। तो यहाँ देखिए उसी का इंपैक्ट है, लेकिन यहाँ कोई बहुत डरने वाली बात नहीं है, कोई बहुत ज़्यादा पैनिक वाली चीज़ नहीं है, ये सब चलता है। और दूसरा वीकेंड चल रहा है आजकल तो, तो इस वजह से थोड़ा सा मार्केट में थोड़ा बहुत हलचल ये रहेगी, थोड़ा वॉल्यूम भी कम आएगा, तो एंजॉय कीजिए, संडे है। और बाकी मार्केट में कोई बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव नहीं, लेकिन हाँ आप XRP के प्राइस पर थोड़ा सा जरूर निगाह रखें, क्योंकि ये दो न्यूज़ बहुत ही मजबूत निकल रही है। फिलहाल तो XRP का प्राइस 0.48 की सीरीज में चल रहा है और लगभग 1% डाउन में है। अब देखते हैं अगर ये संडे को है, इस वजह से थोड़ा वॉल्यूम हो सकता है आज न कल आए, लेकिन थोड़ा सा आप इस पर नज़र जरूर रखिएगा। बाकी चलिए फिर मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ। बाकी और मार्केट में पैनिक वाली चीज़ नहीं है, सब कुछ ठीक है, बस फिलहाल जो है ये मैनिपुलेशन थोड़ा सा हुआ है, उसकी वजह से आप ये थोड़ा सा रेडनेस देख रहे हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।